जिलाब लास्पूर में COVID-19 बेश्विक महमारी का सिलसला थम्य की उपेक्षा और अधिक तीवर गती से बढ़ता जा रहा है क्योंकि जिलाब लास्पूर में एक वार फिर से COVID-19 का महमारी का बड़ा विस्पोर्ट हुआ है हम आपको बताते चलें कि जिलाब लास्पूर में COVID-19 के पॉजिटिव मामलों ने दहाई का अंक पार कर लिया है देर रात IGNC शिमला से आई COVID-19 शैंपलों की पोर्ट के मताबिक 25 नए पॉजिटिव मामले आने से एक वार फिर से हड़कप मच गया है जिला बलास्पूर के स्वास्थे अधिकारी डॉक्टर परमिंदे सिंग के अनुजार इन पॉजिटिव मामलों में अधिकतर मामले बलास्पूर के कोठी पूरा में निर्वाना दिन एम साइट पर कॉरेंटिन बरवासी मजदूरं से संबंदित हैं इस तरह से कोविड-19 के पॉजिटिव मामलों का आंकड़ा 209 तक पहुँच गया है जिला में अभी तक 131 लोग करोना से निजात पा चुके हैं देरात के 25 मामलों सहित 78 रोग्यों का कोविड-19 के सेंट्रों में उपचार चल रहा है जिला स्वास्थे अधिकारी ब्लासपूर डॉक्टर परमिंदर शिंग ने आम जंता से आग्रे किया है कि कोविड-19 महामारी को हलके में मत लें इससे बचाप के ब्रती सैनाटाइज करने वो स्फाई का विशिश द्यान रखें बीड़ वाले स्थान पर ना जाएं कोविड-19 की ब्लासपूर डिस्टिक में लेटर सब्डेट यह है कि कल जो सैंपल हमने आईजीमसी में भेजे हुए थे उन में से 28 नए पॉजिटिव केसिज आये हैं पर यह जो 28 पॉजिटिव केसिज आये हैं इन में से 27 लोग यह एंज की जो कंस्ट्रक्शन साइट है व जिन में 69 लोगों का इलाज अभी तक हमारे पास यह जो हमारे कोविड के सेंटर हैं उन में चला हुआ है और एम्स में अभी तक नए-नए केसिस निकल रहे हैं क्योंकि यह लेट लेट मदला इनके पिछले महिने में जो लास्ट में लेबर आई थी उन में से जलातर केस नि लिए कोविड केस सेंटर पहतना कि लोगों को हम इस बिमारी से बिचा सकें और इससे यह भी होगा कि जो आसपरस के जो एजियसे कोठी गुरा के या और मार्कीट लोकल मार्कीट है जी लोकलए इसके लोग हैं उन वारे लोग अभी जानते ही हैं कि अभी क्योंकि ये बीमारी के केसे काफी बढ़ रहे हैं तो अपना ख्यार लखें, मास्क लगाके मार्कीट में जाएं या बाहर जाएं और सैनिटेशन के लिए हैंड सैनिटाइजर या हैंड वाश करते हैं